कैसे टिकट काटी गई है और कैसे आज टिकट बटे है उस पर भी बात होगी क्योंकि उप मुख मंत्री टियस सिंग देओ के खिलाफ केंडिडेट उतार दिया गया है बीजेपी के द्वारा तो ऐसे तमाम मसलें हैं जिस पर बात होगी कौन बनेगा मुख मंत्री में आज पहले आपने 36 गड़ की राजधानी राइपूर से देखा कौन बनेगा मुख मंत्री जनता का नब्ज हमने टटोला पूछा की बताईए इस बार किसकी सरकार बना रहे हैं उसके बाद हम दुर् आसलेकिन आज हम पहुँचे हैं बिलासपूर तो बिलासपूर में टिकट बटवारे के बाद और जैसा कि मैं आप से कह रहा हूँ कि करोडों रुपए कैस मिल रहे हैं सराब मिल रही है और दिलीप कहां है हमारे सयोगी दिलीप सर्मा वो तो कह रहे थे कि साड़ी भी मिल ही और क्या-क्या मिल रहा है दिलीब साडीक लावा जीरे जेवरा सोने चांदी पिस्किट निल EST hours को यह आपको सब कुछ बताएंगे लेकिन पहले सुनिए कि अब तक ना क्या क्या कह रहे और क्या-क्या मान रहें उसके बाद करेंगे चर्चा के शुरुवात कौन बनेगा मुख्यमंत्री में 36 कड़ में भारतिये जनता पाटी ने चार और उम्मिद्वारों की चौथी लिष्ट भी जारी कर दी इस लिष्ट के साथी बीजेपी ने राजी की सभी 90 सीटों पर प्रत्याश्यों का एलान कर दिया लेकिन सियम भुपेश बगेल का दावा है बीजेपी के प्रत्याश्यों की चुनाओं में करारी हार हो गी बाजपा दो डरी भी है क्योंकि एक तरफ 36 गड़ों बचाने वाले लोग है जो कांग्रेस पार्टी इसमें काम करें दूसरे तरफ भारती जनता पार्टी है बीजेपी ने अम्बिकापूर सीट से भी प्रत्याशी का एलान किया है इस सीट पर कॉंग्रेस के नेता और डिप्टी सियम टीएस सिंग देव मैदान में है अमिकपूर से बीजेपी ने राजेश शक्रवाल को मौका दिया बीजेपी का दावा है जनता गुपेश सरकार का हिसाब करने वाली है बारतिय जनता पारिटी बहारी बहुमत के साथ चत्तिर गड़ में सरकार बनाएगी तीन दिसंबर को जब मदगरना होगी कमल खिलेगा भारतिय जनता पारिटी की सरकार बनेगी चत्तिर गड़ कुछाली और तरक्टी के और आगे बढ़ेगा कुछ दिरों में चत्तिर गड़ में बड़े बड़े नेताओं की रेलियां शुरू हो जाएंगी और उससे पहले पाटी के प्रवक्ताओं ने मोर्चा सम्हाला है कॉंग्रेस की प्रवक्ता सुप्रिया श्रिनेद रायपूर पहुँची कॉंग्रेस के वादे गिनाए और चुनाओं में जीत का दावा ठोका है हमने पात साल में ऐसा काम किया कि 40 लाख लोकों को गरीबी की सीमा रेखा के बाहर निकाला 44 लाख परिवारों को बिजली बिल हाफ होने का फाइदा पहुँचा किसान जो 12 लाख रेजिस्टर्ड होते थे धान बेचने के लिए आज वो 25 लाख पहुँच गये और यह सब हमने तम किया जब केंदर सरकार लगातार हमसे सोतेला वेभार करती तो यह हमारा रेपोर्ट कार्ड है हम इसके बेसिस पर वोट बांग रहे हैं चुनावी वार पलटवार के बीच 36 गण में विजिलेंस की टीमें एक्शन में हैं निगरानी दलों ने आचार सहिता लगने से अब तक 30 करोड से ज्यादा की अवायद रकम जब्त किये हैं जिसको लेकर बीजेपी उपेश सरकार पर हमला बोल रही मैदान सज चुका है दोनों बड़े दलों के सारे प्रत्याशी मैदान में आ चुके हैं और 3 दिसंबर को ये बात भी साफ हो जाएगी कि कौन कितना पानी में है जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर धाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए की तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे